हेलो दोस्तों, निफ्टी और Bank Nifty एनालिसिस का इस वीडियो पे आज हम as per Elliott wave and Gann theory ये देखने वाले हैं कि मार्केट पे ये जो एक मोस्ट रिसेंटली एक स्टॉप बने हैं, जिसके बाद से बहुत सारे लोग ये सोच रहे हैं कि मार्केट पे क्रैश आ गया। तो क्या ये जो फॉल हो रहे हैं, जो शार्प फॉल ऑब्वियसली है, विथ गैप डाउन भी है, तो क्या ये एक बहुत बड़ा क्रैश का रूप लेगा, यानी कि एक मल्टी मंथ का टॉप बनाए हैं जो शायद तोड़ने पर मार्केट को शायद अनदर थ्री फोर या फाइव सिक्स मंथ्स ही लग जाएगा, या फिर मार्केट शायद आने वाले एक दो हफ्ते के अंदर इसको ब्रेक करके और भी अपसाइड पे जा सकते हैं। क्या हो सकती है इसका पॉसिबिलिटी, यही आज हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो पर। तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा एनालिसिस। तो आज मैं पहले निफ्टी का बड़ा टाइम फ्रेम से स्टार्ट करना चाहूँगा। As you can see it here कि जैसे कि इधर आपको देख रहे हैं कि यह है निफ्टी का वीकली टाइम फ्रेम। उसके बाद मैं Bank Nifty और बाकी जो मिड कैप स्मॉल कैप सबका वीकली को भी दिखाऊंगा, तभी जाकर आपको समझ में आएगा कि इधर मार्केट पे क्या हो रहा है। देखिए इधर बहुत पहले से ही हम डिस्कस कर ही रहे थे कि मार्केट पे क्या पॉसिबिलिटी बन रहे हैं कि इधर एक थर्ड बनेगा, उसके बाद ये फोर्थ के लिए मार्केट जो है ये आने का कोशिश करेगा। ओके, जो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे। तो इधर उस हिसाब से देखा जाए तो ये लगभग लगभग ये थर्ड कंप्लीट हो चुके हैं एंड ये फोर्थ के अंदर मार्केट घुसने का कोशिश कर रहे हैं। ये एक पॉसिबिलिटी हमको दिख रहे हैं या समझ में आ रहे हैं। नाउ इधर जो मैं छोटा टाइम फ्रेम पे जाकर जैसे कि डेली या आवरली या थर्टी मिनट्स पे जाकर भी जो दिखाऊंगा, उधर मैंने जो स्मॉलर टाइम फ्रेम पे एक चीज़ डिस्कस किया था कि क्या पॉसिबिलिटी है, यानी कि ये फोर्थ के बाद ये जो, जो रिजल्ट डे था, इलेक्शन रिजल्ट डे, उसके बाद से मार्केट ने ये जो गया, तो इधर जो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि इधर से मार्केट ये जो एक फॉल होगा ये एक्सपेक्ट किए थे, बट ये इतना बड़ा फॉल होगा यानी कि एक वीकली रेड कैंडल बना देगा ऐसा होगा, या फिर आ, मार्केट जो है मतलब एक बहुत शार्प या क्रेजी फॉल दिखाएगा, ये हम एक्सपेक्ट नहीं किए थे। तो व्हाट्स नेक्स्ट, यानी कि इधर से क्या एक और हाई बना सकते हैं कि नहीं, उसके लिए हमको देखना पड़ेगा निफ्टी का डेली टाइम फ्रेम पर। तो चलिए पहले मैं डेली और आवर, आवरली या थर्टी मिनट्स ये सबको मैं दिखाता हूँ, उसके बाद जो है मैं डिपेंड जो थर्टी मिनट्स या वन मिनट टू मिनट को भी मैं डिस्कस कर सकता हूँ, कोई इशू नहीं। तो देखिए यह निफ्टी का डेली टाइम फ्रेम, इधर पिछला दिन जो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे वो क्या था, इधर पिछला दिन जो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि इधर से मार्केट जो है ये वन टू थ्री फोर फाइव करके मार्केट ऊपर जाएगा, यानी कि मार्केट इधर से एक अप मूव देगा। ओके, तो ये थर्ड हुआ, ये जो इलेक्शन रिजल्ट का डे था उसके बाद से जो एक फिफ्थ होगा। ओके, ये फिफ्थ के अंदर मार्केट अभी चल रहे हैं, वो सब तो ठीक था और मार्केट भी ठीक ठाक है, बट उसके बाद ये जो वन टू थ्री फोर हो गया, उसके बाद क्या फाइव इधर बन गए कि नहीं, यही हम देखने का कोशिश कर रहे थे। तो इस फाइव के अंदर भी आप देखेंगे तो हम जो डिस्कस कर रहे थे वो था कुछ इस तरीके से कि ये था हमारा सम फॉर्म ऑफ कि वन टू, ये शायद थ्री, ये होगा फोर और ये जो है ये फाइव होगा, और इस फाइव के अंदर भी हम घुस गए थे जिसके अंदर वन टू फिर ये थ्री फोर फाइव का हम एक्सपेक्ट कर रहे थे। बेसिकली हम अनदर 200 से 300 पॉइंट्स का अप मूव का एक्सपेक्ट कर रहे थे, जो थोड़ा टाइम लेकर भी हो सकते हैं एंड जिसके बाद मार्केट पे एक शार्प I mean decline दिख सकते थे, जो कि मेरे अकॉर्डिंग अगर आप पूछेंगे तो 10 परसेंट टू 15 परसेंट का डिक्लाइन हो सकता था। तो अभी मैटर यह है कि अगर ये पार्टिकुलर इधर से राइज नहीं हो रहे हैं तो इधर से क्या पॉसिबिलिटी है। तो देखिए इधर से दो पॉसिबिलिटी तब होगा। एक है कि जो मैं इधर दिखाना चाहूंगा, पहले मैं इस ये सब जो भी मार्किंग है इसको मैं हटा देता हूँ। देखिए ये भी मार्किंग नहीं हुआ तो इधर नेक्स्ट क्या है उसको दिखाने के लिए मैं ये मार्किंग दिखाना चाहूंगा कि देखिए ये है मेरा वन, ये है टू, थ्री, फोर एंड फाइव। ये अगर हमारा मार्किंग है तो ये टू फोर का जो ट्रेंड लाइन है, इस ट्रेंड लाइन हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। ओके, अब टू फोर का ट्रेंड लाइन जो होते हैं, इस ट्रेंड लाइन हमारे लिए एक बहुत ही बड़ा सपोर्ट रेजिस्टेंस का काम करते हैं। ओके, तो ये जो टू फोर का ट्रेंड लाइन है इसको अगर देखेंगे तो मार्केट ने इधर क्लियरली ब्रेक कर दिए हैं। ओके, जो शायद थर्सडे था उधर ही मार्केट ने एक बहुत अच्छा खासा ब्रेक दिए हैं। तो इधर इस हिसाब से देखा जाए तो ये फाइव वेव कंप्लीट हो जाना चाहिए, राइट। बट जब ये टू फोर ट्रेंड लाइन को ब्रेक कर भी देते हैं तब भी there is a good possibility और गुड चांस कि मार्केट पे दूसरा कुछ हो सकते हैं। और दूसरा कुछ मतलब क्या होते हैं जो मैं इधर आपको ड्रॉ करके दिखा रहा हूँ कि देखिए जनरली ये टू फोर का ट्रेंड लाइन को अगर मार्केट ब्रेक कर देगा तो हम ये एक्सपेक्ट नहीं करते कि ये इधर से और अप वे पे जाएगा। ये हम ये मानेंगे जो भी इधर से मूव आएगा इसको सेल ऑन राइज मानेंगे, यानी कि मार्केट जो है ये इधर से थोड़ा ऐसा ऊपर जाएगा तो हम एक्सपेक्ट करेंगे कि मार्केट पे फिर से इधर से एक डिक्लाइन या फॉल के लिए प्रेशर आएगा और मार्केट फिर से फॉल करेगा। जो हो सकता है ये टू फोर का जो ट्रेंड लाइन है इसके बाद जाकर मार्केट इधर से फॉल करे, जो मैं इधर से मार्क कर देता हूं ताकि आपको कंफ्यूजन ना रहे। ये वन टू थ्री फोर है, ये फाइव है, तो इधर से टू फोर का ट्रेंड लाइन को अगर ये ब्रेक करेगा तो मार्केट इधर से क्या करेगा और शार्पली इधर से डिक्लाइन करेगा। ओके, मतलब इधर से थोड़ा अगर ये ऊपर चला भी गया तो मार्केट फिर से इस लाइन के करीब करीब से फिर से मार्केट पे एक फॉल होगा, जो कि फिबोनाची वाइज अगर आप देखेंगे तो ये होना चाहिए लगभग लगभग इधर से इधर तक का लगभग 38% से 50% इसके इस एरिया जो ट्वेंटी फोर फाइव थाउजेंड, चलिए इसको मैं थोड़ा दूसरे कलर से मार्क करता हूँ, twenty five thousand four sixty seven, twenty five thousand six twenty, यानी कि इस सब के आसपास से मार्केट जो है फिर से ये फॉल कर सकते हैं। ये एक मात्र ये एक पॉसिबिलिटी है। और दूसरा पॉसिबिलिटी जो जिसको मैं थोड़ा अभी और पॉसिबिलिटी मानना चाहूँगा वो है कि जब भी ये टू फोर का ट्रेंड लाइन को ब्रेक करते हैं ना तो there is another possibility जो हो सकती हैं, अम, वो ये है कुछ इस तरीके से। Let me just draw it, one two three, ये अगर one two three four five ये हम एक्सपेक्ट कर रहे थे, बट जब ये नहीं होगा तो सेकेंडरी पॉसिबिलिटी होते हैं।
one two three four five, यानी कि ये जो फोर है ये अगर वन का टेरिटरी पे घुस जाते हैं तो ये होते हैं आपका एक डायगोनल का पॉसिबिलिटी, यानी कि ये जो एक हाई जिसको मैं थर्ड वेव मार्क कर रहा हूँ, तो इसको अगर मार्केट ने हो सकते हैं कि इधर से एक शार्प पुश आया तो मार्केट इस हाई को एक बार थोड़ा सा ब्रेक करेगा एंड then एक बड़ा फॉल करेगा। अब ये मैं हाई की बात इसलिए नहीं बोल रहा हूँ कि सिर्फ प्राइस को देख के, इधर जो मैं गान टाइम साइकिल है उसको देखकर भी मैं ये बोल रहा हूँ, क्योंकि गान के हिसाब से जो मेरे अकॉर्डिंग होना था वो था अक्टूबर महीने पे एक टॉप बनना था, बट एक्चुअल इधर जो टॉप बने था वो बने हैं वो है ट्वेंटी सेवेंथ सितंबर। ओके, तो एज पर गान टाइमिंग जो मुझे लग रहा था कि ये अक्टूबर महीने पे एक प्रेशर डेट है, इधर इधर एक टॉप बनेगा और अगर इनकेस इधर टॉप नहीं बना तो क्या होगा, मार्केट जो है ये अगर इधर से मान लेते हैं कि ये सब कुछ नहीं हुआ, मार्केट जो है ये ऐसा ही फॉल होता गया, ऐसा करके ये फॉल होता गया, तो एक बॉटम जो है वो भी नज़दीकी होना चाहिए इस अक्टूबर महीने पर ही। ओके, इधर इधर से एक टॉप होगा, सॉरी इधर से एक बॉटम होगा अगर ये फॉल हुआ तो, और वो डेट भी मैं डिस्कस करूंगा, नहीं तो इधर से एक अप मूव लेकर एक टॉप जो है ये बन सकते हैं एंड then market पे एक बड़ा लेवल का करेक्शन होगा। और ये जो बड़ा लेवल का करेक्शन की मैं बात कर रहा हूँ ये according to me three thousand to four thousand point का फॉल हो सकते हैं, जो कि निफ्टी के हिसाब से आज के हिसाब से देखेंगे तो लगभग आठ से दस परसेंट का करेक्शन जो है ये मैं मार्क करना चाहूँगा। मतलब मेरे according three thousand to four thousand point का फॉल हो सकते हैं, जो लगभग बाईस हज़ार के करीब करीब भी आ सकते हैं। ओके, बाईस हज़ार शायद चार सौ पाँच सौ तक आ सकते हैं। तो ये था ओवरऑल मेरा एनालिसिस या ओवरऑल मेरे तरफ से जो भी मतलब बोलना था वो ये है मोटा मोटा कि ये हो रहे हैं। तो इसको अभी स्मॉलर टाइम फ्रेम जैसे कि थर्टी मिनट्स ये सब पे जाकर भी देखेंगे कि पिछला दिन जो भी हमारा प्रेडिक्शन था उस पर ये कितना चला कितना नहीं चला। ओके, तो देखिए इधर से जो हमारा मार्किंग था उस हिसाब से ये जो है ये था मेरे अकॉर्डिंग कि ये मार्केट अप वे पे जा रहा था, बट जब ये मार्केट ने ये चैनल जब तक होल्ड करेगा, ये मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस किया था कि मार्केट पे ये जो चैनल जो है, ये जो रिग्रेशन ट्रेंड बोलते हैं, इस चैनल को मार्केट जब तक इसको होल्ड करेगा यानी कि इसको ब्रेक नहीं करेगा तब तक के लिए ये जो मूव है ये अपने आप को और फर्दर ऐसा करके बहुत ऊपर जा सकते हैं। मतलब कितना ऊपर जाएगा उसका कोई लिमिटेशन नहीं होता, ठीक है। कभी-कभी ये अगर वन है, ये अगर टू है तो थ्री कभी-कभी उसका वन सिक्सटी वन होगा, टू सिक्सटी वन होगा, फोर पॉइंट टू थ्री सिक्स होगा, मतलब चार सौ तेईस परसेंट के आसपास होगा। तो ऐसा बहुत सारे लेवल्स जो है ये जा सकते हैं। तो इसीलिए इस चैनल के माध्यम से I would like to hold on to this thing only. But जब इस चैनल को ब्रेक किया तो दूसरा पॉसिबिलिटी जो मैं एक्सपेक्ट किया था वो था ये twenty five thousand seven fifty के करीब करीब फोर एंड एक फाइव बनाएगा एंड then market जो है एक फॉल करेगा, तो वो एक बिगर फॉल हो सकते हैं। ओके, बट इधर से जब ये राइज नहीं हुआ तो दूसरा जो I mean count है वो बड़ा टाइम फ्रेम पे ये हो सकते हैं, जो मैंने बोला कि इधर से कुछ इस टाइप का एक ऑल्टरनेट काउंट लेकर मैं चल सकता हूँ, क्योंकि डेट और प्राइस दोनों ही मैचिंग उस हिसाब से नहीं हुआ, तो इधर से एक पॉसिबिलिटी है कि मार्केट जो है एक फॉल कर सकते हैं, बट एक आखिरी का ये फोर फाइव बनाने के बाद।
ओके, ये मेरा एक्सपेक्टेशन है। सेकेंडरी पॉसिबिलिटी, अब ऑब्वियसली वो दोनों में से दोनों ही कब पॉसिबल होगा, यानी कि कब इधर से अप राइज स्टार्ट होगा, चलिए वो भी डिस्कशन करते हैं। बट उसके लिए मैं आपको Nifty का टू आवर का टाइम फ्रेम पे ले जाना चाहूँगा, तभी जाकर ये पॉसिबिलिटी होगा। जैसे कि पहली बात है, इधर से ये जो फॉल हो रहे हैं इसके लिए कुछ नहीं है, इधर जाना है हमको और इधर जाने के बाद ये रिग्रेशन जो trend है, इधर से रिग्रेशन trend को आप ऑन कर लीजिए इस हाई से इस लो तक। लो नहीं बोलूंगा, मतलब जो अभी का जो डेट है इधर तक मैंने क्या किया, मैंने बस एक जो लाइन है या रिग्रेशन trend बोलिए, पैरेलल चैनल बोलिए, जो भी आप इधर से ऐसा कर, करके ड्रॉ कर सकते हैं। पहली बात, मार्केट अगर इसके अंदर घुस के चल रहे हैं तो हमको और कुछ नहीं करना है, बस इसको होल्ड करना है और ये सोचना है कि मार्केट अनदर डाउन मूव लेगा या फिर इधर से फर्दर डाउन जा सकते हैं। अब वो कितना जाएगा उसका कोई अंदाजा नहीं है जब तक इसके बाहर ये टू आवर का टाइम फ्रेम पे क्लोजिंग नहीं दे रहे हैं या डेली टाइम फ्रेम पे क्लोजिंग नहीं दे रहे हैं। और इधर टाइमिंग का भी बात करूंगा गान पे जाकर, तो ये है हमारा एक पॉसिबिलिटी कि Nifty का टू आवर का टाइम फ्रेम पे मार्केट पे ये पॉसिबिलिटी है जो कुछ इस टाइप से हो सकते हैं। ए फिर इधर से गया तो एक बी एंड ये है सी। ये एक और ये एक पॉसिबिलिटी है जो अभी के लिए बेस्ट पॉसिबिलिटी मुझे लग रही है। और दूसरा पॉसिबिलिटी ये है कि अगर इधर से एक इस हाई को तोड़ भी दिया, उसके बाद से भी मार्केट एक बहुत बड़ा फॉल, जो मैं बोल रहा हूँ थ्री थाउजेंड फोर थाउजेंड पॉइंट्स का फॉल वो करेगा। और ये सब मैं इसीलिए बोल रहा हूँ क्योंकि ये टू फोर जो हमारा पहले से मार्किंग था उसी हिसाब से भी इस लाइन को ब्रेक किया, पहली बात। और दूसरी बात, इधर और अनदर कंसेप्ट है, वो है टाइम इम्बैलेंस या प्राइस और टाइम का इम्बैलेंस बोलते हैं। अब ये इम्बैलेंस क्या है, राइट, ये आपका मन में सवाल तो आ रहा होगा कि इम्बैलेंस है तो क्या है। ये जो लो है इधर से ये जो हाई मार्केट ने बनाए हैं कितने टाइम लिए हैं। अच्छा चलिए इसको मैं डेली टाइम फ्रेम पे दिखाता हूँ क्योंकि टू आवर शायद आपके लिए समझने के लिए थोड़ा दिक्कत होगा। ये जो है ये है इस लो से इस हाई तक मार्केट ने कितना समय लिए हैं, फोर्टीन बार्स। बट ये टू फोर ट्रेंड लाइन को मार्केट कितना समय पे इसको ब्रेक किए हैं, टाइम की बात कर रहा हूँ, एक दो तीन, और इस हाई को भी अगर मैं लेकर चलूँ तो तीन चार कैंडल पर ही ब्रेक किए हैं। तो ये होता है इम्बैलेंस, यानी कि मार्केट पे जितना समय पे मार्केट ऊपर गए हैं उसका कम समय पे मार्केट जो है ये ऑपोजिट डायरेक्शन पे आ चुके हैं। ओके, तो ये इसके लिए इसको बोला जाता है इम्बैलेंस, यानी कि मार्केट बैलेंस्ड वे पे नहीं हुआ। बट ये इम्बैलेंस वे पे अगर हो गया तो मैं इसको सिंपली मार्क कर दूंगा ए बी सी। तो फिर मैं क्यों एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, अनदर एक्सपेक्टेशन क्यों ये रख रहा हूँ कि इस हाई के ऊपर अगर मार्केट जो है ये ब्रेक कर सकते हैं, ये एक ऑल्टरनेट पॉसिबिलिटी फिर भी मैं क्यों रख रहा हूँ, राइट, वो भी एक जरूरी है। उसके पीछे रीज़न ये है कि ये वाला जो लो है, ये वाला जो रिसेंट लो है, इसको अभी भी मार्केट ने ब्रेक नहीं किया। और दूसरा एक रीज़न है जो गान का रीज़न है, वो था कि इस पार्टिकुलर डेट पर भी आप देखेंगे तो there was a pressure date only. Okay, तो ये सब कुछ मिलाकर जो मुझे लग रहा है कि मार्केट अगर इस स्विंग को भी ब्रेक कर देगा तो इसको हम मानना पड़ेगा कि मार्केट जो है ये इधर से एक इम्बैलेंस पे two four trend line plus ये जो रिसेंट स्विंग है इस स्विंग को भी ब्रेक कर दिए हैं।
तो ये two four trend line plus swing दोनों अगर ब्रेक हो जाएगा इम्बैलेंस पे, यानी कि ये 14 बार या उससे कम समय पे, तो there is a very good chance कि मार्केट इसके बाद एबीसी करने के बाद एक काफ़ी ज़्यादा और काफ़ी बड़ा फॉल भी दिखा सकते हैं अभी से। ओके, ये दोनों का पॉसिबिलिटी मुझे सही लग रहे हैं। और Bank Nifty की बा-, भी बात करें तो Bank Nifty पर क्या हो रहे हैं, अच्छा चलिए उसके लिए मैं इधर आपको दिखाता हूँ कि टू आवर का टाइम फ्रेम पे पहले, उसके बाद वीकली और थर्टी मिनट्स को भी दिखाऊंगा। देखिए ये अगर वन है, टू है, तो ये थर्ड के लिए मार्केट जो मेरा मार्किंग था 161 का लेवल 54,467, एग्जैक्टली उस पॉइंट से ही मार्केट ने रिवर्सल भी किया। और इधर से भी एज you can see कि मार्केट पे क्या हुआ, इस पार्टिकुलर जो भी इधर चैनल था इस चैनल को मार्केट ने ब्रेक भी कर दिया था, जो मैंने पिछला हफ्ते पर ही डिस्कशन किया था। तो इसके बाद मैं एक्सपेक्ट कर रहा था फोर फाइव करके इधर भी Nifty की तरह एक, अ, मार्केट अपसाइड जाएगा, एंड then ये जो फॉल था ये मेरा एक्सपेक्टेशन था। तो इधर जब ये फॉल हो रहा है तो इधर से ये as you can clearly see कि ये वन टू थ्री होने के बाद मार्केट फॉल हो रहे हैं। तो Nifty भी अगर इधर से कुछ इस तरीके से जो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि इधर से अगर ये बाउंस करके एक अल्टीमेट हाई बनाएगा तो Bank Nifty पर भी मोर और लेस सेम पॉसिबिलिटी हो सकती हैं। Then मार्केट जो है इधर, इधर से एक फॉल का कोशिश कर सकते हैं। ओके, ये एक पॉसिबिलिटी जो मुझे दिख रहे हैं कि Nifty बैंक पर भी ये हो सकते हैं, जिसको मैं एक ऑल्टरनेट काउंट मानना चाहूँगा, बट ये एक पॉसिबिलिटी है। और दूसरा जो इतना शार्प फॉल के बाद जो जनरली होते हैं वो होगा कि इधर से ये एक एबीसी करके बड़ा लेवल का फॉल दिखाएगा। अब ये बड़ा लेवल का फॉल भी अगर हो गया, इवन इधर से अगर ये नीचे की तरफ आ भी रहा है, तो मैं एक्सपेक्ट करूंगा नियर टू फिफ्टी थाउजेंड ये जो पार्टिकुलर लेवल है थ्री हंड्रेड से फोर हंड्रेड, इस लेवल के आसपास से मार्केट पे एक बाउंस दिखेगा। अब ऑब्वियसली वो शायद एबीसी का बाउंस होगा, जिसके बाद मार्केट इधर से शार्पली फॉल भी करेगा। ओके, यानी कि एक आखिरी का सेल ऑफ जो है ये बाकी रहेगा और इधर से ये और भी नीचे इवन फिफ्टी थाउजेंड से भी नीचे ये आ सकते हैं, बट इधर तक जो अभी का फॉल हो रहे हैं उसका मैं एक्सपेक्ट करूँ कि एक बाउंस जरूर आएगा। ओके, और ये बाउंस अगर इस स्विंग लो को जो कि है fifty thousand three sixty nine इसको ब्रेक करने के बाद आएगा तो ऑब्वियसली ये कोई एंडिंग डायगोनल वाला पॉसिबिलिटी और नहीं रहेगा, even not as an alternate count. Okay, तो ये एक मैटर है। तो इधर से हमारा फॉल का जो प्रेडिक्शन था वो तो सही गया, चैनल ब्रेक हुआ था जो हमने Nifty Bank Nifty दोनों पर ही डिस्कस किया, स्पेशली Bank Nifty पर पिछले हफ्ते ही हो गया था और Nifty उसके बाद हुआ, तो उस हिसाब से हमारा डायरेक्शन सही था, बट ये काफ़ी इंटेंस फॉल हुआ। ओके, तो इधर से व्हाट्स नेक्स्ट, यानी कि नेक्स्ट क्या हो सकते हैं, अ, उसके लिए आपको देखना पड़ेगा कि निफ्ट, Bank Nifty का, अ, वीकली टाइम फ्रेम पर जाकर और बाकी स-, जो भी डिफरेंट है, I mean different indexes है, उसको भी मैं दिखाऊंगा। देखिए इधर Bank Nifty का वीकली टाइम फ्रेम पे इधर क्या हो रहे हैं, इधर हमारा एक्सपेक्टेशन क्या था कि ये था वन टू और ये है, हम एक्सपेक्ट किए थे कि ये थर्ड के लिए मार्केट जाएगा, तो ये बेसिकली वन टू कंप्लीट होने के बाद वन टू वन टू करके जाएगा, ऐसा करके मेरा एक्सपेक्टेशन था। बट अगर ये इस पर्टिकुलर जगह पे नहीं हो रहा है तो एक पॉसिबिलिटी जो मैं बोल रहा हूँ वो ये क्यों बोल रहा हूँ कि इधर भी एक एंडिंग डायगोनल सा पॉसिबिलिटी हो सकती है, बिकॉज अगर ये ऐसा करके नहीं गया तो Bank Nifty पर जो निफ्टी की तरह मेरा जो मार्किंग है उसको थोड़ा मैं चेंज करूंगा, तब ये पॉसिबिलिटी रहेगा वन टू के बाद ये जो है ये अपना लगभग थर्ड इधर एक कंप्लीट करेगा, ये होगा आपका फोर्थ एंड देन ये होगा आपका फिफ्थ, यानी कि कुछ इस तरीके से मार्केट चलेगा। यानी कि ये वाला जो पॉसिबिलिटी था कि one two one two one two, ये थर्ड वाला जो वन टू था इसको मैं डिलीट करूंगा एंड मार्केट इसके अंदर आई मीन इस थर्ड वेव जो है इस थर्ड वेव के अंदर जाकर इधर कुछ थर्ड के अंदर का फिफ्थ जो है ये बनाएगा एंड देन इधर से एक पॉसिबल फोर्थ के लिए जो बड़ा लेवल का फोर्थ है वो निफ्टी के साथ साथ ही मार्केट नीचे आएगा। ओके, एंड देन ये फिफ्थ के लिए और भी हाई पे जाएगा, यानी कि ऐसा नहीं कि इधर से जो भी टॉप बनेगा ये अभी के लिए ब्रेक ही नहीं होगा, ऐसा नहीं है। तो मुझे जो लग रहा है मार्केट इधर से और भी हाई पे जा सकते हैं, but it will take some time. Either ये पर्टिकुलर जो जगह है इधर से मार्केट ये रिवर्स करके एक हाई को ब्रेक करेगा एंड देन फॉल करेगा, जो कि बड़ा लेवल का करेक्शन होगा, या फिर दूसरा पॉसिबिलिटी ये है कि मार्केट ये वाला जो फॉल है इसको ही अगर ये ब्रेक कर, आई मीन ये जो जीरो टू ट्रेंड लाइन है इसको ब्रेक कर देगा, तो generally there is a good chance कि मार्केट जो है फोर्थ वेव बड़ा लेवल का वो इधर ही बन जाएगा एंड देन फिफ्थ के लिए ऊपर जाएगा। और ये जो बड़ा लेवल का फोर्थ की बात कर रहा हूँ ये 49,100 इसके आसपास तक भी ये जा सकते हैं। ओके, वो देखना पड़ेगा नेक्स्ट हफ्ते कहाँ पर मार्केट आई मीन बी कैसा बिहेव कर रहे हैं, उसके बाद ही जाकर मैं डिस्कस करूंगा। बट एज ऑफ नाउ जो बड़ा लेवल का ये जो वन टू था उसको I mean sorry zero two वाला ट्रेंड लाइन था इसको मार्केट ने ब्रेक नहीं किया। ओके, तो अभी तक इसीलिए जो हमारा काउंट है वन टू थ्री फोर फाइव को मैं होल्ड कर रहा हूँ। ओके, और दूसरा जो पॉसिबिलिटीज़ है वो मोर और लेस इतना ही बोल रहे हैं कि मार्केट एक फॉल के बाद और भी अपराइज देगा, जो भी मतलब पॉसिबिलिटी आप लेना चाहें। तो मोर और लेस यही बात है कि मार्केट इधर से कुछ एक करेक्शन लेगा, छः आठ परसेंट का या दस परसेंट का करेक्शन लेने के बाद ही ऊपर जाएगा। चाहे निफ्टी की बात करें, Bank Nifty की बात करें, मोर और लेस ये सेम ही है। ओके, तो निफ्टी पर भी ये थर्ड के बाद ये फोर्थ पे आएगा, तो Bank Nifty पर भी ये सम फॉर्म पे थर्ड फोर्थ ये बना सकते हैं। अब चलिए दूसरा जो इंडेक्स है उसको मैं, मैं थोड़ा दिखा देता हूँ और उसके साथ साथ जो ग-, निफ्टी का जो गान थ्योरी वगैरह है उसको भी मैं डिस्कस करूंगा। बट इधर निफ्टी का स्मॉल कैप पे as you can see one two three four के बाद फाइव पे हमारा टारगेट क्या था नाइन फोर नाइन फाइव, जिसको एज यू कैन सी कि मार्केट लगभग उसको हिट किए हैं and then it is reversing. Okay, obviously इस टू फोर ट्रेंड लाइन को जैसे कि मैंने इम्बैलेंस बोला, इम्बैलेंस पे आकर ये आकर हिट करेगा, कुछ इस तरीके से ब्रेक करेगा, तो there is a good chance कि ये और भी काफ़ी दूर तक ये फॉल हो सकते हैं। ओके, बट इधर से जो मेरा मानना था निफ्टी की तरह इधर भी एज यू कैन सी कि इधर से मार्केट जो है कुछ इस तरीके से एक और भी हाई लगाएगा, यानी कि ये जो फॉल है मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ कि ये फॉल से ही मार्केट जो है ये लगभग लगभग ये जो साढ़े सात हज़ार का लेवल है, साढ़े सात हज़ार सात सौ, साढ़े सात हज़ार इधर तक चला आएगा। इस फॉल से ही डायरेक्टली ये मेरा एक्सपेक्टेड नहीं है, but whatever my expectation is ultimately market पे जो हो रहे हैं उस हिसाब से देखा जाए तो ये पार्टिकुलर हमारा टारगेट था। इसको जब मार्केट ने हिट कर गए हैं तो स्मॉल कैप पे और मैं बुलिश नहीं हूँ। ओके, एज ऑफ नाउ एक अच्छा खासा करेक्शन चाहे इधर से हो या ऐसा एक टॉप बनाने के मतलब और एक हाई बनाने के बाद से हो, जहाँ से भी हो मार्केट पे एक अच्छा करेक्शन के बाद से ही मैं फिर से बुलिश बनूंगा मार्केट पे। ओके, क्योंकि मार्केट पे विदाउट प्रॉपर करेक्शन मार्केट पे कभी भी इतना आई I mean mean, बहुत बड़ा अप मूव नहीं होते हैं, क्योंकि मार्केट पे ये जो शार्पली मूव्स दिखते हैं ना, ऑब्वियसली इधर बहुत बड़े लोग एंट्री तो लिए हैं तो कुछ ना कुछ प्रॉफिट बुकिंग करेंगे तो इधर से कुछ ना कुछ एक हेल्दी करेक्शन जो आठ से दस परसेंट का बीच में वहीं दिखेगा। ओके, जो ट्रेंड मैच्योरिटी पे होते हैं हमेशा ही। और निफ्टी मिड कैप की बात करें तो मिड कैप पर भी मोर और लेस सेम ही है हमारा, मोर और लेस सेम ही करेक्शन की मैं बात कर रहा था कि ये one two three four five करके जाएगा। ओके, एंड then sorry इसको मैं ब्लैक कर लेता हूँ क्योंकि रेड कलर से हमारा ऑल्टरनेट है, ये अलग है। तो ये जो ब्लैक कलर से काउंट है इसको ही देखिए, ये था थ्री फोर के बाद ये फाइव के लिए जाएगा, तो इसके लिए हमारा जो टारगेट लेवल था वो सेम ही है कि ये फिफ्टी था, फिफ्टी परसेंट का लेवल और ये सिक्सटी वन परसेंट का लेवल, ये दो है हमारे लिए टारगेट। तो ऑब्वियसली ये जो है ये इधर से वन टू थ्री फोर के बाद निफ्टी की तरह ही मैं एक्सपेक्ट करूंगा कि ये थोड़ा सा अप जाने के बाद ही ये एक फॉल करेगा, यानी कि इधर से भी एक हेल्दी करेक्शन होगा। बट मोटा मोटा बात यह है कि ये सब जो है अपना ट्रेंड मैच्योरिटी के करीब आ गए हैं, चाहे वो प्राइस पे ऐसा शार्प करेक्शन हो, टाइम पे हो, एक करेक्शन लेने के बाद ही फिर से ये ऊपर पे जाएगा। और ये जो टॉप बन रहा है चाहे निफ्टी पे हो, Bank Nifty पे हो, Nifty small cap, mid cap, ये मिड कैप हंड्रेड जो मैं दिखा रहा हूँ हर किसी पे, मुझे ये नहीं लग रहा कि मार्केट जो है ये अभी के लिए बहुत मतलब इतना बड़ा टॉप बना रहे हैं कि आने वाले एक साल डेढ़ साल तक होल्ड करेगा, ऐसा मुझे अभी के लिए नहीं लग रहे हैं एटलीस्ट। ओके, और गान थ्योरी की बात अगर करें तो देखिए इधर गान थ्योरी का हमारा जो एक लेवल था जो मैंने पिछला दिन ही डिस्कस किया था कि इधर से इधर तक हमारा आई I mean mean, इस पार्टिकुलर लेवल से नेक्स्ट जो हमारा डेट है जो कि है फोर्टीन अक्टूबर, जहाँ पर मैंने एक टॉप का एक्सपेक्ट किया था, तो इधर इसका मिडिल एरिया, इस मिडिल एरिया पर हमारा कुछ बुक करना चाहिए, क्योंकि एज पर एलियट वेव जो हमको क्लियरली दिख रहे हैं ये one two three four five हो रहा है, फाइव के अंदर शायद one two three four five ऐसा कुछ एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, जो आखिरी का मूव इधर हुआ नहीं। तो मोर और लेस मेरा बोलने का मतलब यह है कि ट्रेंड एक काफ़ी मैच्योर हो गए हैं, तो इसीलिए हम बस इसके भरोसे होल्ड नहीं करेंगे, हम ऑब्वियसली इसका मीडियम मिडिल एरिया से कुछ ना कुछ बुक जरूर करेंगे ऑब्वियसली अगर हमारे पास कुछ पोजीशन है तो, तो ये हम कर सकते हैं या करने का सोचना चाहिए। ये मेरा एक्सपेक्टेड जो भी मतलब मैं खुद करता हूँ वो मैं आपको बोल रहा हूँ कि इस पर्टिकुलर एटलीस्ट कोई नया एंट्री की बात ही नहीं है। ओके, तो ये था हमारा लेवल एंड इसको market as you can see इसका जो टारगेट था इसको डबल के करीब करीब मार्केट जो है इसने हिट किया एंड उस पॉइंट से ही मार्केट ये रिवर्स भी कर रहे हैं। और इधर ये डाउन साइड पे ब्रेक एंड क्लोज भी है जो है as you can see market पे हो गया। तो ऑब्वियसली मार्केट पे और बुल रहने का कोई फायदा नहीं है, मतलब एक छोटा मोटा अप मूव अगर हो भी गया किसी कारण तब भी it is not that important, क्योंकि वो अल्टीमेटली उस मूव को अगर मिस भी करेंगे तो मेरे लिए कुछ नहीं है। तो अभी ये है हमारे लिए मोटा मोटा ये बात। तो ये जो है ये फोर्टीन्थ अक्टूबर से सिक्सटीन्थ अक्टूबर इस महीने का आप देखते रहिए। इस एरिया पे जो मुझे लग रहा है कि मार्केट क्या करेगा, मार्केट एक अगर जो मैं एक्सपेक्ट कर रहा था इधर से जिस हिसाब से अप साइड पे जा रहा था एक टॉप बना के ये फॉल करेगा, ये फॉल का जो अभी हो रहे हैं ये मेरा एक्सपेक्टेड था जो थोड़ा पहले आ गया और वो भी हुआ। अब as you can see September twenty seventh पे। तो इधर ये हमको देखने वाली बात है कि इधर ये कर क्या रहा है, बेसिकली ये करना क्या चाह रहे हैं। ये ट्वेंटी सेवेंथ अगर सितंबर पे ये अगर आई मीन टॉप लगा रहे हैं तो इस पर्टिकुलर एरिया पे जो फोर्टीन टू सिक्सटीन अक्टूबर है, ओके, इधर से मार्केट जो है ये एक बॉटम भी बना सकते हैं, इस पर्टिकुलर एरिया पे एक बॉटम भी बना सकते हैं। तो ये हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट लेवल या इंपॉर्टेंट डेट होगा। तो इसका भी जो रेंज रहेगा उस रेंज को भी हम मार्क करेंगे। ये तीन दिन का टोटल जो हाई एंड लो रहेगा, जैसे कि हम इधर भी करते आए हैं इससे पहले भी और हर जगह पे, तो उसको जिस डायरेक्शन पे मार्केट ब्रेक देगा मार्केट को उस तरफ जाने का चांसेस ज़्यादा होगा। ओके, तो ये एक बात है निफ्टी का जो मंथली टाइम फ्रेम है उस हिसाब से, इसीलिए मैंने पिछले दिन आप लोगों को बोल दिया था कि इसके आसपास ही थोड़ा बहुत फिफ्टी परसेंट के आसपास बुक कर लेना ही सही रहेगा। Obviously it was not a recommendation. तो एनीवेज, तो इधर से नेक्स्ट जो है वो देखते हैं, यह है निफ्टी का दूसरा एक स्ट्रेटेजी। इसके माध्यम से भी हम अगर टॉप एंड बॉटम को देखना चाहेंगे तो मार्केट पे जब ये हाई पे हाई बनाते हुए जा रहा था तो इधर भी मैंने डिस्कस किया था कि ये सब जो आई मीन ये सब जो लेवल्स है, इस लेवल्स हमारे लिए कितना इंपॉर्टेंट है और क्यों मैं इधर से एक्सपेक्ट कर रहा हूँ अभी भी इतना शार्प फॉल के बाद इधर से एक आखिरी का मूव दिख सकती हैं, उसके लिए भी कुछ ना कुछ रीज़न जरूर है, राइट। वो रीज़न ये है कि मार्केट पे ये जो पार्टिकुलर एक डेट था टेंथ सितंबर, इस ले इसका जो हाई एंड लो था, let me show you its range, ये पार्टिकुलर जो कैंडल था इसका हाई एंड लो, ये जो रेंज था टेंथ सितंबर का ये वाला कैंडल पे, तो इसका जो रेंज था इस ये हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट डेट था जिसको जब मार्केट ने ये अपवर्ड ब्रेक दिया था तो मैंने आपको ये बोला था कि मार्केट पे अभी तक जो भी मतलब मूव दिखे हैं इसके बाद से मार्केट शार्पली अपसाइड पे जा सकते हैं और उसके लिए यानी कि उसको ट्रेल करने के लिए ये सब जो डिफरेंट जो 25,361 और भी जो डिफरेंट लेवल्स है इसको हमने देखे थे, राइट। बट अभी के लिए मैटर ये है कि इधर से अगर आप ये फॉल की बात करें तो ये फॉल अगर हो आ रहे हैं तो जनरली ये पार्टिकुलर जो लेवल्स है इसको आसानी से ब्रेक नहीं करता, जनरली इधर से एक बाउंस लेते हैं। अब ये जो बाउंस है ये कितना जाएगा वो इंपॉर्टेंट है। मैं एक्सपेक्ट करूंगा मिनिमम 38 से 50 परसेंट तक जा सकते हैं और उसके बाद ये एक और फॉल होगा। अब ये फॉल अगर होगा तो कितना दूर तक होगा वो इंपॉर्टेंट है। और इधर ये वाला जो पर्टिकुलर कैंडल का लो है, इस कैंडल का लो बना था 24896, यानी कि लगभग 24,890 के करीब करीब। Okay, let me write it down, 24,890। तो ये वाला पर्टिकुलर जगह पे अगर इसके नीचे मार्केट आकर डेली टाइम फ्रेम पे क्लोजिंग दे रहे हैं, ओके, इसके नीचे जैसे कि 20-30 पॉइंट्स अगर क्लोजिंग दिया तो there is a good chance कि मार्केट जो है इसके बाद मार्केट ये जो फॉल है ये और भी शार्पली कंटिन्यू करेगा और बहुत बड़ा लेवल का जो फॉल जो है ये होता रहेगा या ये जो फॉल है ये कंटिन्यू होता रहेगा। तो आइदर मार्केट इस पर्टिकुलर एरिया से थोड़ा रिवर्स करे क्योंकि ये हमारा एक लेवल के आसपास है, एक पर्टिकुलर डेट का जो रेंज है जो एक इंपॉर्टेंट डेट था उसके आसपास है, तो मार्केट आइदर इस पर्टिकुलर एरिया से ये ऊपर जाएगा, ये एक पॉसिबिलिटी है। और दूसरा पॉसिबिलिटी ये है कि मार्केट जो है ये अगर इस लेवल का ये जो रेंज है 24,890 के करीब करीब, तो इसके नीचे अगर मार्केट आकर डेली पे कोई क्लोज दे रहे हैं तो इसके बाद मार्केट इधर से और शार्पली ब्रेक करके और भी नीचे आएगा। और वो जो नीचे आना है वो इतना आसानी से या इतना छोटा मोटा फॉल नहीं होगा, वो काफ़ी बड़ा फॉल होगा। काफ़ी बड़ा फॉल मतलब ये जो अभी तक जो जैसे आप देखे हैं लगभग उतना ही बड़ा फॉल और भी आएगा। जो अकॉर्डिंग टू मी शायद ये 24,700 या 400 के करीब करीब ना रुक के लगभग 24,100 जो है इधर तक चले आ सकते हैं। यानी कि अभी है 25,000 पे, लेकिन वो 24,000 तक भी ये निफ्टी पे चले आ सकती हैं, ये मेरा मानना है। ओके, और उसके लिए ऑब्वियसली जैसे कि मैं दिखा रहा हूँ तो सेम चीज़ इधर Bank Nifty पर भी करेंगे कि इसका 30 मिनट्स पे जाकर भी इधर से जो भी ये फॉल हो रहे हैं इसके लिए भी सेम रिग्रेशन जो ट्रेंड है, पैरेलल चैनल है, ये पार्टिकुलर डेट के साथ ये जो डेट है इसको मार्क कर देंगे। जब तक मार्केट इस चैनल के अंदर घुस के चलते आ रहे हैं, डाउन डाउन करते हुए आ रहे हैं, तो ऑब्वियसली हमारे लिए ये कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है कि मार्केट इधर से कितना फॉल करेगा क्या करेगा। मार्केट इधर से तब तक के लिए we are bearish even on the smaller time frame. Okay, तो मैं अभी के लिए ये एक्सपेक्ट करूंगा कि मार्केट पे मेजर काउंट या मेन काउंट जो है वो क्या होगा। मार्केट पे अकॉर्डिंग टू मी जो मेन काउंट है वो ये कह रहे हैं कि मार्केट जो, तो अभी के लिए मैं इतना एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि मार्केट पे जो भी मेजर काउंट है, जो भी मेन काउंट है, वो ये दिखा रहा है कि मार्केट अभी से डाउन आएगा, क्योंकि ट्रेंड जो है वो मैच्योर हो गए हैं। आखिरी का डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट हम ले पाए या नहीं ले पाए वो उतना कुछ मैटर नहीं है। और मार्केट जो है इसके बाद ओवरऑल 8 से 10% टोटल करेक्शन देगा। अगर जो रिसेंट जो भी स्विंग्स बनाते हुए, मतलब ये जो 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 स्विंग्स से मार्केट पे एक बाइंग आए हैं, जो एक ब्लॉक लेवल का बाइंग आए हैं, मतलब एक अच्छा खासा लेवल का बाइंग हुआ है, अगर वो सब लेवल्स पे, अगर वो सब लेवल्स पे अगर आप देखेंगे कि मार्केट इम्बैलेंस पे यानी कि शार्पली ब्रेक कर रहे हैं, आसान भाषा में बोला जाए तो there is a good chance जो अकॉर्डिंग टू मी है कि मार्केट क्या करेगा, वो और भी नीचे आएगा। जो निफ्टी के लिए 24,100 का लेवल को भी ये टच कर सकते हैं और Bank Nifty के लिए ये 49,000 के करीब करीब, जैसे कि 49,000 साइड 100 200 तक भी ये आराम से आ सकते हैं। ओके, ये मेरा मानना है। बट आखिरी पे क्योंकि वो आखिरी का डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट हम जो एक्सपेक्ट किए थे या प्रेडिक्ट किए थे वो हुआ नहीं, तो उस हिसाब से मैं ये एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि आखिरी पे एक ऑल्टरनेट काउंट के हिसाब से वो एक पॉसिबिलिटी हो सकती हैं। ओके, बट वो हुआ या ना भी हो उसको मैं ट्रेड करने का कोशिश नहीं करूँगा। मेरे अकॉर्डिंग मार्केट पे एक हेल्दी करेक्शन देखने के बाद ही मार्केट पे मैं अपसाइड का जो मूव है फिर से वो लेने का कोशिश करूँगा। ओके, तो अभी जो है आखिरी पे चलिए मैं आखिरी का एक जो चीज़ है मैं चलिए वो दिखा देता हूँ, वो है कुछ स्टॉक्स एंड कुछ दूसरा इंडेक्सेस भी। तो let me show you here, इधर जो Nifty का पीएसयू बैंक का इंडेक्स है, ओके, ये क्या कर रहे हैं, आई मीन सिर्फ पीएसयू नहीं दूसरा जो, जो भी है, तो इधर पीएसयू बैंक पर भी हमारा प्रेडिक्शन यही था कि मार्केट पे जो है ये हमारा एक थर्ड जो है ये कंप्लीट हो गया, अब फोर्थ के लिए मार्केट आएगा। तो देखिए, और जब भी ये आएगा ये जो कीजुन लाइन है मार्केट पे इसके नीचे ब्रेक एंड क्लोज होगा। ये मार्केट ने अल्टीमेटली ब्रेक एंड क्लोज भी दिया और इधर से ये नीचे आ भी गया। ओके, तो मेरा बोलने का या दिखाने का मतलब इतना ही है कि जनरली जब मार्केट अपवर्ड जाते हैं ना, मैं तो बोलते रहता हूँ कि किजुन लाइन को ब्रेक करके मार्केट नीचे आना चाहिए या नीचे आ सकते हैं, ये मैं बोलते रहता हूँ, बट कभी आपको दिखा नहीं पाया था जब इधर से मार्केट जा रहा था, वीकली टाइम फ्रेम पे दिखा नहीं पाया, बट इधर as you can see this is how it looks like. और जब भी मार्केट ये कर रहे हैं वही सेम चीज़ पैरेलल चैनल से कर सकते हैं तो अच्छी बात है, नहीं तो ये रिग्रेशन ट्रेंड से भी करेंगे तब भी आराम से ही चलेगा। ये रिग्रेशन ट्रेंड से इस हाई से ये जो अभी का लो है इसको मैं ऐसा करके मार्क कर दूंगा। अच्छा ये हाई को नहीं लिए हैं तो मैं पैरेलल जो चैनल है उसको मैं लेता हूँ क्योंकि इसने बॉडी को लिए हैं। कुछ इस तरीके से जब तक मार्केट इसके अंदर है तो ये जो पीएसयू बैंक है ये जो है ये फोर्थ वेव के अंदर रहेगा। उसके बाद फिफ्थ के लिए और भी अपसाइड पे जो मुझे लग रहे हैं मार्केट जा सकते हैं, यानी कि ये क्लाउड लेवल का सपोर्ट से मार्केट जो है ये और भी अपसाइड पे जाएगा, बट इट डिपेंड कि Nifty Bank Nifty के साथ साथ ही ये जाएगा। ओके, और दूसरा जो कुछ स्टॉक्स था या उससे पहले भी ये निफ्टी फार्मा का भी इंडेक्स है, वैसे ये भी मैं दिखा रहा था, ये भी मैं बोल रहा था कि वन टू के बाद थर्ड के लिए जा रहे हैं, तो थर्ड के ये 161 का जो लेवल हम डिस्कस किए थे एग्जैक्टली उधर तक तो अभी के लिए जाएगा ऐसा नहीं लग रहे हैं। अगर Nifty Bank Nifty फॉल करेगा तो ये भी थोड़ा बहुत फॉल जरूर करेगा। ओके, तो ये 138 के आसपास तक ही मुझे लग रहा है क्योंकि थोड़ा बहुत बुक करना सही रहेगा। Obviously these are not recommendation, just my view कि इस एरिया से थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग मार्केट पे चल सकते हैं। ओके, एंड मोर और लेस तो तब ये थर्ड फोर्थ फिफ्थ होगा जो मेरा मानना है। ओके, एंड uh, दूसरी बात है, दूसरा जो स्टॉक्स कुछ मैं दिखाया था ये लार्सन एंड टूब्रो और भी जो डिफरेंट स्टॉक्स की बात कर रहा था, तो इधर जो हमारा प्रेडिक्शन था मोर और लेस यही था कि मार्केट पे क्या हो सकते हैं।
देखिए इधर जो भी हमारा प्रेडिक्शन था वो मोर और लेस यही कह रहा था कि मार्केट पे ये वन टू के बाद ये थर्ड हुआ है, अभी फोर्थ फिफ्थ करके मार्केट जाएगा, यानी कि फोर्थ के लिए मार्केट को आना चाहिएगा। तो मार्केट जो है ये फोर्थ के लिए आ भी रहा है, तो सेम वे पे पैरेलल चैनल से आप ये सब जो है ये सब मार्किंग को आप कर सकते हैं एंड then इसको होल्ड भी कर सकते हैं। ओके, और बाकी जो दूसरा स्टॉक्स जो ये सब आप लोगों का ही रिकमेंडेशन था, ये ग्रासिम इंडस्ट्रीज इधर भी थर्ड के बाद ये फोर्थ पे घुस गया था, ये बहुत पहले से ही, तो ये फोर्थ के अंदर चलेगा एंड then fifth के लिए जाएगा। एंड जिंदल पॉलीफिल्म्स भी आप लोगों का ही रिक्वेस्ट था, तो इधर मैंने ऑलरेडी डिस्कस किया था कि ये जो है फिफ्थ बन गए हैं जब ये बन रहा था। I think आप लोगों को याद होगा एग्जैक्टली कि कुछ इस तरीके से मैंने मार्क किया था कि ये अगर थर्ड है फोर्थ है तो फिफ्थ बनेगा इसका 61 परसेंट से। तो देखिए ये पिन पॉइंट एक्यूरेसी से 61.8 परसेंट जो कि 973 है एग्जैक्टली उधर से मार्केट ने ये फॉल किया। तो ऑब्वियसली इसके लिए भी मैं आपको बस इतना ही बोलूँगा कि इसको अभी के लिए ऐसा करके होल्ड करते रहिए and then market will come down further. Okay, ये Nifty Bank Nifty जब भी ऊपर जाएगा फिर जाकर ये सब आप मूव देने का कोशिश करेगा। और ये वाला जो भी मूव है इसको आप देखेंगे तो इसका 61.8 परसेंट तक भी ये आ सकते हैं जो कि 653 है, ये मेरा मानना है। लार्सन एंड टुब्रो की अगर हम बात करेंगे तो देखिए इधर भी ये थर्ड के बाद ये 161 हुआ था, उसके बाद जो फोर्थ के लिए मार्केट घुसेगा ये हमारा ओवरऑल एक प्रेडिक्शन था भी एज you can see. तो सेम चीज़ हो रहे हैं एग्जैक्टली ये फोर्थ के लिए अभी चल रहे हैं, Nifty Bank Nifty भी बस इसको ज्वाइन करेगा तो ये सेम ही करेगा और क्या करेगा। लार्सन टुब्रो हो गया। फिर रिलायंस जो है, रिलायंस के लिए भी हम देख रहे थे कि इधर जो मैं एक पॉसिबिलिटी आप लोगों के साथ डिस्कस कर रहा था, एक पॉसिबिलिटी है ये वन टू उसके बाद ये थर्ड हो गया, फिर फोर्थ फिफ्थ के लिए मार्केट जो है ये चला गया। तो ये एक पॉसिबिलिटी जो मुझे लग रहे हैं। और दूसरा पॉसिबिलिटी जो हो सकता था वो ये वाला जो कलर से मैं जिसको मैं थोड़ा रेड मार्क कर देता हूँ, तो देखिए इस पे जो मेरा दूसरा पॉसिबिलिटी था कि ये थर्ड इधर कंप्लीट नहीं हुआ, यानी कि ये जो ब्लू कलर का मार्किंग है ये सही नहीं है, ये थर्ड के लिए थोड़ा ऊपर जाएगा, then ये फोर्थ फिफ्थ करेगा। तो अभी के लिए रिलायंस क्या करेगा इसके ऊपर भी बहुत कुछ डिपेंड कर रहे हैं। अगर रिलायंस ने ये वाला जो आई मीन ये स्विंग्स बनाए, इसको अगर मैं एक ट्रेंड लाइन या एक पैरेलल चैनल ऐसा ड्रॉ करूंगा ना, तो इसके ऊपर अगर मार्केट गया, I mean something like that, इधर से मार्केट अगर ऐसा करके चला गया ना, तो there is a very good chance, very high chance कि मार्केट जो है इसके आई मीन इधर से जो Nifty Bank Nifty भी फिफ्थ बनाएगा, जो मुझे लग रहे हैं, क्योंकि Reliance is a very I mean heavy stock as we all know, तब जाकर ये थर्ड फोर्थ फिफ्थ होगा। बट जब तक के लिए ये पार्टिकुलर जो भी लाइन है इसको अगर ब्लॉक I mean break नहीं कर रहे हैं आप साइड पे, ओके, तो ऐसा करके कुछ <clears throat> अगर ये ब्रेक नहीं किया तो there is a good chance कि मार्केट अभी क्या करेगा, मार्केट इधर से ये जो फॉल है इसको बस इंटेंसिफाई करते जाएगा, और वो भी हमारा दिया हुआ डेट से थोड़ा पहले ही। और आखिरी पे ये पंजाब एंड सिंध बैंक है, इसको भी मैं दिखा रहा हूँ। इधर भी मोर और लेस सेम था, ये 161 का टारगेट को ही हिट किया था, जो मैंने ऑलरेडी आप लोगों के साथ शेयर भी किया था, पोस्ट भी किया था शायद ट्विटर पे। तो अभी ये फोर्थ फिफ्थ के लिए, फोर्थ के लिए आएगा, यही मेरा एक्सपेक्टेशन था, राइट। तो मार्केट वही कर भी रहा है कि ये जो है ये अभी फोर्थ के लिए आए हैं, आ रहे हैं एंड then fifth के लिए जाएगा, यही मेरा एक्सपेक्टेशन रहेगा। Okay, this what I can say as of now. और बाकी का जो भी डिफरेंट स्टॉक्स है वो भी आप चाहेंगे तो मैं दिखा सकता था, बट क्योंकि वीडियो थोड़ा लेंदी हो जाएगा इसीलिए मैंने नहीं दिखाया। बट इतना है कि आ, मेरी तरफ से जितना हो सके मैं देने का कोशिश कर रहा हूँ। ओवरऑल ट्रेंड का मैच्योरिटी, उसका लेवल जो कुछ जैसे कि Nifty small cap mid cap पे एग्जैक्ट जो 61 परसेंट फिफ्टी परसेंट का लेवल को हिट किए हैं, बट निफ्टी पे वो एग्जैक्ट एक्यूरेट नहीं हुआ, थोड़ा डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट या दो सौ तीन सौ पॉइंट से और थोड़ा मिस हो गया। तो इन सच सिनेरियो जो मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि मार्केट अगर पहले ही ये टॉप बना रहे हैं तो इसका मतलब क्या है कि मार्केट पे इम्बैलेंस दिखेगा, यानी कि मार्केट जो है ये अभी शार्पली फॉल करेगा, शार्पली डिक्लाइन करेगा। आ, ये सेम चीज़ अगर Elliott Wave के हिसाब से बोलेंगे, नॉर्मल प्राइस एक्शन या Gann थ्योरी को छोड़ के, तो इसको क्या बोला जाता है कि, कि जब मार्केट ये आखिरी का वेव से पहले, पहले ही अगर ये टू फोर ट्रेंड लाइन को ब्रेक करके नीचे आ रहे हैं तो एक फ्रेश इंपल्स स्टार्ट हो रहे हैं। ऐसा बहुत सारे वे पे इसको डिफाइन किया जा सकते हैं। अब बहुत सारे लोग इसको डिफाइंड वेज पे आप शायद इसको आई मीन डिफाइन करेंगे, चाहे प्राइस एक्शन वाले एक देखेंगे, दूसरा कोई दूसरा देखेंगे, बट मुझे लग रहा है मार्केट जहाँ पर है इधर से थोड़ा बहुत और नीचे आ भी जाएगा एंड um, नीचे आ सकते हैं, चाहे इधर से एक हाई बनाए, ये एक ऑल्टरनेट और डिस्टेंस पॉसिबिलिटी लग रहे हैं, I know, but फिर भी अगर वो बना भी दे तब भी मार्केट पे फ्रेश अनदर 3000 4000 पॉइंट का निफ्टी की बात करो फॉल होगा। ओके, यानी कि इधर एक बड़ा जो फॉल था वो होने वो होने ही वाला था, चाहे वो एक हफ्ता पहले हो या एक हफ्ते बाद, ये हो रहे हैं। अभी के लिए जो मेजर काउंट है हमारा या मेन काउंट है, उसके बाद ये इधर से और भी अप साइड पे जाएगा। I mean Nifty bank Nifty ऐसा नहीं कि एक मल्टी ईयर का टॉप बन गया, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ओके, और आप में से बहुत सारे लोग जो मुझसे पूछ रहे थे कि मैं लाइव क्या बंद कर दिया हूँ कि नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि मैंने लाइव को बंद कर दिए हैं। मैं लाइव पे आऊँगा अभी, जैसे कि आप शायद मेरा वॉइस से भी समझ पा रहे होंगे कि मेरा शरीर थोड़ा ख़राब है, इसीलिए मैं आ नहीं पा रहा हूँ, क्योंकि डेढ़ दो घंटा मतलब उतना कुछ मैं बैठ नहीं पाऊँगा शायद। So I am a bit busy, but तब तक के लिए भी जो फिबोनाची सीरीज़ जो भी हमारा है उसको भी आप देखिए। फिबोनाची सीरीज़ पर भी हम डिस्कस कर ही रहे हैं कि फिबोनाची क्या है, उसके बाद डिफरेंट इंडिकेटर्स, फिर Elliott Wave का भी डिफरेंट की फिबोनाची और भी डिफरेंट डिफरेंट वीडियोस आने वाले हैं, जो आप सबके लिए एक मास्टर सीरीज़ बना रहा हूँ technical analysis का। उसमें जितना मेरा प्रैक्टिकल नॉलेज है उससे ही बना रहा हूँ, तो ऑब्वियसली आपको कुछ यूनिक और नया नया चीज़ भी सीखने को मिलेगा। ओके, जो आप में से बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं कि हमारा जो भी ये कोर्सेज वगैरह चलते हैं, तो इधर ये सब जो भी कोर्सेज है ऑब्वियसली ये सब लाइव कोर्सेज है, हर कोई जो भी कोर्सेज है ये सब लाइव है एंड इस पे वन टू वन क्लासेस होते हैं। आप लोग चाहेंगे तो ऑब्वियसली मैं बहुत जल्दी इधर एक डिस्काउंट कूपन भी चालू कर रहा हूँ जो आप लोगों का इस बिकॉज ऑफ दिस हमारे इधर जैसे कि होता है दुर्गा पूजा या फिर आपके उधर भी जो नवरात्रि वगैरह जो भी है, तो उस हिसाब से भी इधर आप लोगों के लिए आ, कुछ मैं डिस्काउंट ऑफर करूंगा हर एक कोर्स पे। ये डिस्काउंट प्राइस भी आपको मिल जाएगा, मैं प्राइस को ही डिस्काउंट करके एकदम दिखा दूंगा। तो इससे क्या होगा कि आप लोगों का मन में जो भी डाउट्स है, जो भी प्रॉब्लम्स है, आप इधर वन टू वन क्लासेस पे भी इसको क्लियर कर सकते हैं। ये वन टू वन मतलब सिर्फ इस पे ही नहीं, हर किसी पर ही ये वन टू वन क्लासेस होते हैं। ये हमारा बुक है, इसको भी आप परचेस कर सकते हैं इधर ये E W Nifty dot com पे जाकर, ओके। एंड इस पर्टिकुलर जो भी आई मीन कोर्सेस है इसको अगर आप लेंगे तो इधर जनरली क्या होते हैं कि लाइव क्लासेस होते हैं वन टू वन, और उसके बाद जो होते हैं वो होते हैं कि ग्रुप क्लास जो कि लगभग लगभग छः महीने तक भी चलते हैं। इवन उसके बाद भी लोग रहते हैं, मैं कोई कुछ बोलता नहीं हूँ। तो मतलब इधर जो डाउट क्लियरिंग है, प्रैक्टिकल चार्ट पे डिस्कशन, वो लगभग छः महीने तक चलेगा, ओके। जो मैंने रिसेंटली अपडेट किया है कोर्सेज को, ताकि छः महीने तक मैं आप लोगों के साथ रह, आई मीन आप लोगों को साथ रखूं। और बाकी जो लाइव क्लासेस है कि वन टू वन, वो जितना इस कोर्सेज का पार्ट्स है, जैसे कि Elliott wave, new wave, Fibonacci time cycle, ये शायद आपको दो हफ्ते के अंदर हो जाएगा, जहाँ पर एलियट वेव, न्यू वेव आपको सिक्स वीक्स लगेगा live classes one to one. उसके बाद वो छः महीने का ग्रुप बैचेस के साथ अनदर स्टार्टिंग होगा। और गान के लिए भी इधर लगभग लगभग एक महीने लग जाते हैं। तो ये डिपेंड करेगा। और ये जो वन टू वन मेंटरशिप है, इस पर भी आप अगर देखेंगे तो जनरली क्या होते हैं, ये हर कोई वैसे वन टू वन मेंटरशिप है, बस इसका नाम इधर थंबनेल पे लिख दिया हूँ, ये अलग है। तो जनरली ये क्या होते हैं, इधर ये डिफरेंट जो चीज़ें हैं, चाहे स्कैल्पिंग से लेकर मतलब बहुत कुछ, जो Ichimoku, moving average, Fibonacci time, each and everything is included है। इवन ऑप्शंस का कुछ पार्ट्स भी मैं इस पर इंक्लूड किया हूँ, ताकि आप सबको ओवरऑल एक आइडिया लग जाए कि मार्केट पे कैसे एनालिसिस करना है और कैसे इसको ट्रेड करना है। जो भी चीज़ें मेरा प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस से मैं ले पाया हूँ वो सब कुछ मैं इधर दिया हूँ इस, इस कोर्स पे और बाकी कोर्सेज पे जैसे ही लिखा हुआ है, आप लोग जाकर भी ये सब पे चेक कर सकते हैं, ओके। तो अभी के लिए मैं इधर ही ख़त्म करना चाहूँगा, ओके। एंड फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीक्स पे, और हर वीक का वेडनेसडे पर आप लोग हमारे चैनल को चेक कीजिए। उधर जो भी एक सीरीज़ जो हम चला रहे हैं, जैसे कि अभी फिबोनाची सीरीज़, फिर एलियट वेव का जो सीरीज़ जो उसको भी मैं कंटिन्यू करूँगा, तो ये सब जो सीरीज़ है वो चलता रहेगा। तो अभी के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।